Hello students, welcome to learner's SQUAD. Students, आज हम class 8 NCERT the best Christmas present का part 3 पढ़ेंगे।
I folded the letter again and slipped it carefully back into its envelope. I kept awake all right. देखिए स्टूडेंट्स, हमने पार्ट सेकंड में देखा था कि नैरेटर जो है वो मिस्टर मैकपर्सन का लेटर पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। तो अब वो क्या करते हैं, लेटर को फोल्ड करते हैं और उसको उसके एनवलप में रख देते हैं। और इस लेटर को पढ़ने के बाद उनको पूरी रात अच्छे से नींद नहीं आई होती है। By morning I knew what I had to do. और मॉर्निंग से उनको ये ध्यान में रहता है कि सुबह होते हुए ही मुझे क्या करना है। I drove into Bridport just a few miles away. अब देखिए स्टूडेंट्स, लेटर जो होता है उस पर एड्रेस लिखा रहता है, ब्रिडपोर्ट डॉर्सेट का एड्रेस रहता है उस पर। उस एड्रेस से वो पहुँच जाते हैं जहाँ, मतलब लेटर जहाँ के लिए होता है उस जगह पे वो पहुँच जाते हैं, वहां से कुछ ही दूर होती है। I asked a boy walking his dog where Copper Beeches was. और वो कॉपर के बीच के पास एक लड़के से जो अपने डॉगी के साथ घूम रहा होता है, वॉक कर रहा होता है, उसे पूछते हैं कि house number 12 turn out to be nothing but a burned out shell. उससे वो हाउस नंबर 12 के बारे में एड्रेस पूछते हैं, ठीक है। और जब वो वहां पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं कि हाउस नंबर 12 जो है वो पूरा जल चुका है, रूफ में गैपिंग्स है, ठीक है, विंडोज जो हैं वो बोर्ड अप हो चुके हैं, मतलब कि टूट गए, मतलब घर के जो हालात रहते हैं वो बिल्कुल अस्त व्यस्त होते हैं। I knocked at the house next door and asked if anyone knew the whereabouts of Mrs MacPherson. वो क्या करते हैं, नेबरहुड में, मतलब कि बगल में किसी का दरवाजा खटखटाते हैं और पूछते हैं कि क्या कोई वहां मिसेस मैकपर्सन के बारे में जानता है। ओह yes, said the old man in his slipper, he knew her well. एक ओल्ड मैन उस रूम से निकलते हैं और वो क्या कहते हैं कि हाँ, मैं उनको अच्छी तरह जानता हूँ, ठीक है। वो मैन जो होते हैं वो क्या रहते हैं, स्लीपर्स पहने रहते हैं, ठीक है। A lovely old lady, he told me, a bit muddle headed. क्या बोलते हैं कि जो लेडी है बहुत ही लवली लेडी है और लेकिन थोड़ा कंफ्यूज रहती है। But at her age she was entitled to be, wasn't she. लेकिन वो अपने एज पे, मतलब जब वो, जब उसका एज होता है तब वो काफी खूबसूरत और काफी अच्छी रहती है। A hundred and one year old, लेकिन अभी वह क्या है, hundred and one year old हो गई है। She had been in the house when it caught fire. वो कितने साल की थी, hundred and one year old की थी और उसके घर में जो है वो आग लग चुकी थी। No one really knew how the fire had started. और कोई यह बात को नहीं जानता कि वहां आग कैसे लगी। But it could well have been candles. लेकिन सब यह अनुमान लगाते थे कि यह कैंडल हो सकता है जिसके वजह से आग लगी है।
She used candle rather than electricity. वह जो है वो इलेक्ट्रिसिटी के जगह पे क्या यूज करती थी? कैंडल यूज करती थी। Because she always thought electricity was too expensive, क्योंकि वो हमेशा ये सोचती थी कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो बहुत एक्सपेंसिव है कैंडल के कंपैरिजन में। The fireman had got her out just in time. लेकिन जो फायरमैन थे, जब घर में आग लगी थी, वो उनको बहुत जल्दी घर से बाहर निकाल लिए। She was in a nursing home now, she he told me. देखिए नेबरहुड में जिनसे वो पूछ रहे थे उनके बारे में उन्होंने इनको बताया कि अभी वह कहाँ है, नर्सिंग होम में, जो कहाँ पे है, बर्लिंगटन हाउस डॉरचेस्टर रोड में, ठीक है। डॉरचेस्टर रोड के अदर साइड ऑफ टाउन में बर्लिंगटन हाउस नाम का एक नर्सिंग होम है जहाँ पे मिसेस मैकपर्सन अभी रह रही हैं। I found Burlington House nursing home easily enough. Narrator जो है वो बर्लिंगटन हाउस को बहुत ही ईजिली फाउंड कर लेते हैं। There was paper chain up in the hallway and a lighted Christmas tree stood in the corner with a lopsided angle on top. वहां देखिए क्या था, पेपर चेन से लाइट चारों तरफ लगाया गया था और साइड में एक क्रिसमस ट्री थी जिसके ऊपर एक एंगल, लॉपिसाइडेड एंगल लगा हुआ था। I said I was a friend come to visit Mrs MacPherson to bring her a Christmas present. वहां जाकर वो क्या कहते हैं कि मैं मिसेस मैकपर्सन का फ्रेंड हूँ और मैं उनके लिए क्रिसमस प्रेजेंट लाया हूँ। I could see through into the dining room where everyone was wearing a paper hat and singing. देखिए डाइनिंग रूम में क्या है, सभी लोग पेपर हैट पहने हुए हैं और वहां गाना गा रहे हैं। The matron had a hat on too and seemed happy enough to see me. Matron जो है वो भी हैट पहनी रहती है और इनको देखकर बहुत खुश होती है। She even offered me a mince pie. She walked me along the corridor. Mrs. MacPherson is not in with the others, she told me. देखिए स्टूडेंट, जो मैट्रॉन होती है, मतलब कि जो वो बुजुर्ग लेडी होती है, वो इनको बताती है कि मिसेस मैकपर्सन यहाँ पे नहीं है। She rather confused today, so we thought it best if she had a good rest. और क्या बोलती हैं कि मिसेस मैकपर्सन जो है वो रेस्ट कर रही हैं हमारे साथ, यहाँ पे सिंगिंग डांसिंग नहीं कर रही है क्योंकि आज वो थोड़ी परेशान थी, तो इसलिए हमने उनको रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया। She has no family you know. बोलती है कि क्या तुम्हें पता है कि उनके पास कोई फैमिली नहीं, कोई फैमिली मेंबर नहीं है। नो वन विजिट्स, कोई उनसे विजिट मतलब कोई उनसे मिलने नहीं आता। So I am sure she shall be only too pleased to see you. फिर बोलता है कि मैं तो बिल्कुल श्योर हूँ कि वो आपको देखकर बहुत खुश होंगी। She took me into a conservatory with wicker chair and potted plants all around and left me. वो जो है वो उनको लेकर जाती है वहां पे और सा-, पूरे साइड में प्लांट्स लगे हुए होते हैं।
The old lady was sitting in a wheelchair, her hands folded in her lap. एक ओल्ड लेडी होती है, वो व्हील चेयर व्हील चेयर पे बैठी होती है, ठीक है, और उसके हैंड जो है उसके लैप में, मतलब उसके गोद में उसके हैंड जो है दोनों छुपाई हुई रहती है। She had silver white hair pinned into a wispy bun. जो उसका बाल है वो किस कलर का है, व्हाइट कलर का है, सिल्वर कलर का है, ठीक है, और एक विस्पी बन में मतलब कि बहुत ही उलझा सुलझा सा जूड़ा होता है और उसमें उसके बाल जो है पिंड है। She was gazing out at the garden, और वो गार्डन की तरफ देख रही होती है। हेलो I said, narrator उनको हेलो करते हुए बोलते हैं। She turned and look up at me vacantly, और वो पीछे मुड़ के उसे बहुत ही ध्यान से नैरेटर को देखने लगती हैं। हैप्पी क्रिसमस कॉनी, और नैरेटर उनको क्रिसमस विश करते हैं। I went on, आगे की तरफ बढ़ते हैं। I found this, I think it's yours. As I was speaking her eyes never left my face. वो उनको लेटर देते हुए कहते हैं कि मैं, मुझे यह चीज मिली है और मुझे लगता है कि यह आपका है। और जब नैरेटर उनको लेटर दे रहे हैं, उनसे बातें कर रहे हैं, जो वो ओल्ड लेडी है मतलब कि कॉनी मैकपर्सन है, वो उनकी आँखें उनके फेस से हटती नहीं, नैरेटर के फेस से हटती नहीं है। I open the tin box and give it to her. Tin box को ओपन करते हैं और उनको लेटर दे देते हैं। That was the moment her eyes lift up, और यही वो टाइम था जब उनकी आँखें ऊपर आए, उन्होंने अपनी आँखें ऊपर की। With recognition and her face became soft with a sudden glow of happiness. देखिए वो अपनी आँखें ऊपर करती हैं और पहचानने की कोशिश करते हुए, ठीक है, उनके चेहरे के हर तरफ अपनी आँखें को घुमाती हैं और उनको देखते हुए खुश होते हैं, उनके फेस पे ग्लो आने लगता है हैप्पीनेस का। I explained about the desk, about how I had found it, but I don't think she was listening. अब देखिए क्या होता है, जो नैरेटर है पूरी बात को एक्सप्लेन करते हैं कि वो एक, देखिए जो नैरेटर है पूरी बात उनको एक्सप्लेन करते हैं कि वो कैसे एक जंक शॉप पे जाते हैं, वहाँ उनको एक डेस्क खरीदना होता है, डेस्क खरीदते हैं, फिर डेस्क के एक ड्रॉर में ये टिन और ये लेटर मिलता है, लेकिन उनको यह एहसास होता है कि कॉनी मैकपर्सन उनकी बातों को सुन नहीं रही हैं। For a while she said nothing but stroked the letter tenderly with her fingertips. कुछ देर तक क्या होता है, वो कुछ देर तक क्या होता है, वह कुछ भी नहीं बोलती हैं और लेटर पे अपनी उंगलियां फेरती रहती हैं। Suddenly she reached out and took my hand. Her eyes were filled with tears. और वो थोड़ी देर बाद ही नैरेटर का हाथ पकड़ लेती हैं और उनकी आंखें जो है वो टीयर से मतलब कि आंसू से भरी हुई होती हैं। You told me you had come back, come home by Christmas dearest, she said, and here you are, the best Christmas present in the world. Come close and Jim dear, sit down. देखिए वो नैरेटर का हाथ पकड़ लेती हैं और कहती हैं कि तुमने कहा था कि तुम क्रिसमस पे घर वापस आओगे और तुम आ गए हो, और ये मेरा क्रिसमस का सबसे अच्छा प्रेजेंट है, सबसे अच्छा गिफ्ट है, मेरे पास आओ जिम, मेरे पास आके बैठ जाओ। अब देखिए क्या हुआ, जो कॉनी मैकपर्सन है वो नैरेटर को क्या समझ बैठी, mister MacPherson, mister Jim MacPherson समझ बैठी हैं। I sat down beside her and she kissed my cheek. I read your letter so often, Jim, every day. I want to hear your voice in my head. अब देखिए वो जिम को कि जिम को किस करते हुए क्या कहते हैं कि मैं तुम्हारे लेटर को एवरी डे पढ़ती थी, मतलब प्रत्येक दिन मैं तुम्हारी चिट्ठी पढ़ती थी और ऐसा लगता था कि तुम मेरे कान में बोल रहे हो, ठीक है, और वो मुझे बहुत ही अच्छा फील कराता था। And now you are, now you are back, you can read it to me yourself. अब वो क्या बोल रही हैं कि अब तुम वापस आ गए हो, अब तुम इस चिट्ठी को पढ़ के मुझे सुना सकते हो। Would you do that for me, Jim dear? क्या तुम मेरे लिए इतना कर सकते हो? I just want to hear your voice again. I had loved that so much. और वो क्या बोलते हैं कि मुझे तुम्हारी आवाज़ दोबारा से सुननी है, एक बार और मुझे तुम्हारी आवाज़ सुननी है, मैं तुम्हारी आवाज़ से बहुत प्रेम करती हूँ। And then perhaps we will have some tea. I have made you a nice Christmas cake. Marzipanes all around. I know how much you love marzipan. क्या बोलती है कि मैं तुम्हारे लिए केक बनाई हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें बनाई हूँ और मुझे पता है कि तुम्हें ये सब कितना पसंद है। अब देखिए स्टूडेंट्स क्या होता है कि नैरेटर तो उनको मिस्टर मैकपर्सन का लेटर वा, वापस करने गए होते हैं, लेकिन वो एक ओल्ड लेडी है और वो मिस्टर जिम मैकपर्सन के इंतजार में है, तो उन्हें क्या लगता है कि जो नैरेटर है वही मिस्टर जिम मैकपर्सन है। स्टूडेंट्स I hope कि आपको समझ में आ गया हो जो कुछ भी हमने पढ़ा है आज, पार्ट थर्ड, फर्स्ट, सेकेंड, जो कुछ भी आज तक पढ़ा है इस चैप्टर का, आपको इस चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया हो। आपको चैप्टर समझ में आया या नहीं आया ये हमें कमेंट में बताइए। लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you for watching.